कि अरे और भाई क्या चालत रे आजा भाई तु भी लगा ले एक अजादी देश की खुशी में देश अंग्रेशों से तो अजाद हो गया लेकिन अभी भी इन शराब और जुगों के नशों में अभी भी डूबा पड़ा है इन सबसे अजाद होने की सबसे ज्यादा जरूरत है हमारे देश को कल छोड़ तुपसे बात ही नहीं करने अरे भाई कल तो आजादी दिवस है कल तो चम के पतंग बाजी करेंगे लेकिन भाई त्यारी तो आज ही करनी पड़ेंगी यह तो तू माद सही कह रहा है चल जुगार कर ले कर ले कोई जुगार को अपे उच्चा यार यह हवा का दोश है शाएद इसमें पतंग पतंग को ना उड़ाने में भई पतंग को ना उड़ाने में भई उजे पतंग नीचे गेगी जा उठा के ला अब लाया आप यहां पर पड़िये अरे भाई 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 रुको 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 अरे क्या हो गया भाई अरे भाई साब आप हमारे देश के जंडे के उपर पैर रखने वाले थे क्या फरक पड़ता है कि परता है आखरकार ये हमारे देश की शान है हमारा अभिमान है शान और इस घटिय से देश की हर जगह तो इतना गंद डला रहता है, ना अच्छी सरकारे हैं, ना अच्छी सडकें, कुछ भी अच्छा नहीं है इस देश में, भारवाले देशों को देखो, उनके पास क्या नहीं है, उनके पास गर्व करने के लिए एक देश नहीं है, और हाँ, आपके इन चोचलों से त देश, चाहे हमारे देश के पास यह ऐसा सब कुछ नहीं भी है, तो भी, इस देश को सुधारना हमें ही है, और हाँ, अगर हम अपने देश को ऐसे गालियां देते रहें, तो इससे तो सुधार होने नहीं वाला, तो इसलिए मैं आपको बस यही कह सकता हूँ कि, भले ही हमा कावरन साफ ना हो लेकिन हमारे लोगों के दिल साफ है और पूरे विश्व में हमारे देश के त्योहारों और उनकी संस्क्रीतियों की महानता को पहचाना गया है और हां अगर आपको इन सब बातों को सुनकर अभी तक भी अपने देश पर गर्व नहीं हो रहा है तो आप इस मुझे अपने देश पर बहुत फक्र है कि मैं इस देश का निवासी है तो कैसी लगी आप लोगों के मेरी देश प्रेम पर बनाई हुई एक प्यारी सी एक चोटा सा मेरा ट्रिब्यूत है मैं बस आपको यही कहना चाहूंगा कि गलत देश नहीं गलत लोग होते हैं आपको सिर्फ इतना ही करना चाहूंगा कि अगर आपको यह वीडियो नहीं पसंद आई तो आप कोमेंट्स में बता सकते हैं कि आपको कुछ पार्ट गलत लगा यह आपको कुछ नहीं अच्छा लगा उसमें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करते जाना क्योंकि इस करते हैं